Varanasi में पहली बार किसी पांच तल्ले होटल को, पांच फ्लोर वाले होटल को तोड़ा गया। बनारस कोठी और रिवर पैलेस को लेकर कल प्रशासन की कार्रवाई हुई। वीडीए ने यहाँ बुलडोजर चलाया। आज रविवार है, लेकिन बुलडोजर दिखाई नहीं दे रहा, लोग भी नहीं दिखाई दे रहे हैं। हमारे साथ खुर्शीद भाई हैं, इनसे हम बात कर लेते हैं। खुर्शीद भाई, कार्रवाई पूरी हो गई या अभी वीडीए के लोग आएंगे?
अब मुझे क्या मालूम कि वीडीए क्या करेगा, वीडीए का अगला प, अ, क्या करना है, ये तो प्रशासन जानेगा ना।
तो तोड़ दिया अंदर से पूरा?
पूरा छलनी हो चुका है, कुछ नहीं बचा। मेरा पूरा परिवार ऊपर रहता था, सब कुछ उन्होंने मौका भी नहीं दिया कि अपने सामान को निकाल सकें। छलनी करने के बाद दोनों होटल को सील करके हम लोग को बेघर करके सड़क पर कर दिया।
हम्म।
बस।
आपके साथ मारपीट भी हुई, उसका वीडियो वायरल हुआ, एडीएम सिटी ने जो आपके साथ किया पूरा देश देखा। तो क्या ऐसी बात हो गई कि उनको सर से आपके चेहरे पर मारना पड़ा?
वो एडीएम सिटी साहब थे आलोक वर्मा जी, वो अंदर जा रहे थे तो मैंने कहा सर मेरी परिवार ऊपर रहता है, मेरी बहनें ऊपर रहती हैं, आप उनको उतर जाने दीजिए, उसके बाद आपको जो कार्रवाई करना है करिए, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो उन्होंने ऐसे मुझे घूरा जैसे लगता था कि कुछ कर देंगे। फिर मैंने यही कहा कि सर आपकी भी बहनें हैं, बस इतना कहना था। उस पर उन्होंने अपने सर से मुझे मारा, ये मेरा फट गया।
हम्म।
मारने के बाद वो अपना चले गए।
हम्म। तो दवा वगैरह लिया आपने?
कुछ नहीं, कुछ नहीं।
क्यों?
क्योंकि दवा हम नहीं खा सकते, क्योंकि हम एक किडनी के पेशेंट है। मेरी एक किडनी पहले ही कोलैप्स कर चुकी है, परसों हम डायलिसिस करा के आए हैं।
तो डायलिसिस के अगले दिन आपको उन्होंने मार दिया?
जी जी।
तो आपने कहा नहीं कि मैं बीमार हूँ?
उनको सब मालूम, उनको सब मालूम है कि मेरा ट्रीटमेंट सीएमसी वेल्लोर में चल रहा था और मेरी जब तबीयत ज़्यादा ख़राब हुई उसके बाद मैंने परसों ही डायलिसिस बीएचयू में करवाया और उसके बाद मैं यहाँ बैठा था।
तो ये आप लोग लगातार कह रहे हैं कि हमारे पास स्टे है, हमारे पास आ, हाई कोर्ट से भी शायद मामला आप लोग स्टे लिए हैं, कमिश्नर कोर्ट से भी स्टे है, तो फिर प्रशासन आप लोगों की बात क्यों नहीं मान रहा? जब मामला कोर्ट में है तो क्यों नहीं मान रहा?
देखिए, प्रशासन हमारी बात को, हमारा पक्ष रखने का मौका ही नहीं दे रहा है। हमें अधिकारियों से मिलने ही नहीं दिया जा रहा है। हमें अधिकारी से मिलने दिया जाए, हम अपने पक्ष रखें, लेकिन मुझे तो मौका ही नहीं दिया गया। 26 तारीख की रात को साढ़े नौ बजे नोटिस चस्पा किया गया और सुबह तोड़ दिया गया। तो हम किससे कहने कब जाएंगे? जब
क्या है मोटिव, क्या है इस पूरे अ, ये जो कार्रवाई हुई उसका मोटिव क्या है?
मोटिव तो प्रशासन ही बता सकता है, इसके बारे में तो ना हम बता सकते हैं ना कोई बता सकता है।
अगल बगल तो तमाम होटल हैं, आपके बगल में होटल बन रहा है, तो फिर आप ही के खिलाफ कार्रवाई क्यों?
अब इसके बारे में तो हम कुछ नहीं बता सकते हैं कि मेरे ही खिलाफ क्यों किया जा रहा है और क्यों ही मुझे किया जा रहा है। ये तो प्रशासन जानता होगा और भगवान जानता होगा कि क्यों ऐसा हो रहा है।
लेकिन ये तो सच है ना, ये रिहायशी इलाका है।
जी, पूरी कॉलोनी वीडीए से लेआउट पास कॉलोनी है और यहाँ सिर्फ रिहायशी के लिए ही है, लेकिन पूरी कॉलोनी कमर्शियलाइज हो चुकी है। यहाँ पर 27 होटल वर्किंग में है और सत्ताईसों होटल चल रहे हैं और सभी डूब क्षेत्र में है, सभी डूब क्षेत्र में है, लेकिन उस पर किसी पर एक भी नोटिस कभी नहीं दी गई।
हम्म। सब डूब क्षेत्र में। हम्म। हम्म।
सिर्फ मेरे साथ ही हुआ।
हम्म।
क्यों हुआ वो प्रशासन बेहतर बता सकता है।
हम्म। हम्म। अब क्या होगा आप लोग का कदम?
हम लोग सड़क पे हैं, रहने का ठिकाना नहीं है, पूरा परिवार सड़क पे है, छोटे-छोटे बच्चे सड़क पे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा क्योंकि हमारे कमाई रोजी रोजगार का जरिया यही था। मेरे पास ना रोजी है ना रोजगार है, इसी के सहारे मेरा जीविकोपार्जन च- होता था, मेरे परिवार चलता था।
तो ये बात तो शासन प्रशासन सबको पता थी कि लैंड यूज चेंज करने के लिए आप लोग लखनऊ तक गए।
जी, ये सबको मालूम है, लेकिन वो किसी बात को सुनेंगे तब न कहेंगे।
हम्म। हम्म।
जब आप हमको मौका दीजिए, अगर आप कह रहे हैं कि हमारा स्टे वैकेट हो गया, आप हमें सूचना देंगे?
हम्म। हम्म।
या अगर मैं गलत हो गया, ठीक है, आपने मुझे गलत कहा, मानता हूँ, तो आप मुझे समय देंगे 10 दिन 15 दिन अपना खाली करके हमको कहीं जाने का, आपने वो भी नहीं दिया।
हम्म। चलिए, तो खुर्शीद साहब हैं, इनका कहना है कि मामला कोर्ट में है, कमिश्नर कोर्ट में, हाई कोर्ट के साथ साथ कमिश्नर कोर्ट में है। शासन प्रशासन सबको पता था, लैंड यूज़ के लिए जो प्रक्रियाएं, अ, अपनाई जाती हैं वो प्रक्रियाएं चल रही थी। बिना सुने, बिना कोई नोटिस दिए कार्रवाई क्यों की गई, अभी तक परिवार को नहीं पता। डायलिसिस के ही अगले दिन एडीएम सिटी ने इनको जिस तरीके से मारा पीटा, ये पूछ रहे हैं बार बार एक ही सवाल कि यहाँ 27 होटल हैं इस रिहायशी इलाके में, लेकिन कार्रवाई सिर्फ और सिर्फ हमारे होटल पर ही क्यों? Amit Singh, TV nine UP, Varanasi.